जय हिंद दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सबका। दोस्तों, मालदीव को भारत ने एक ऐसा आईना दिखाया है जिसका वो हकदार था और जिस तरीके की गतिविधियां हाल ही में मालदीव और भारत को लेकर जो सामने आई हैं, खास करके मालदीव में जब से मोइजू वहां के राष्ट्रपति बने तब से उनकी विचारधारा ऐसी बदली कि उन्होंने भारत को बिल्कुल साइडलाइन करना शुरू कर दिया। और सबसे बड़ी बात दोस्तों यहां पर यह थी कि भारत ने इतना सहयोग मालदीव को किया है कि उसका कर्ज जिंदगी भर ये नहीं उतार सकता, लेकिन मोइजू को अब चाइना की गोद में जाना कितना भारी पड़ सकता है, इस बात का उदाहरण प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने लक्षद्वीप की यात्रा करके दे दिया। और यह सीधा सीधा भारत का एक्शन है मालदीव को, क्योंकि भारत दिखाकर नहीं कोई एक्शन लेना चाहता, भारत सीधा इकोनॉमी पर उनका कुठारघात करना चाहता है और वो अब होगा और हंड्रेड परसेंट ये तय है। क्यों? क्योंकि नरेंद्र मोदी जी जो अभी लक्षद्वीप की यात्रा पर गए हैं वो एक संदेश के तौर पर देखा जा रहा है, क्योंकि अभी तक दोस्तों मालदीव को एक टूरिस्ट डेस्टिनेशन माना जाता था और भारत से सबसे ज्यादा दोस्तों वहां पर भारत की तरफ से जो लोग थे वो काफी वहां जाते हैं, खास करके उसे एक पूरी तरीके से टूरिस्ट स्पॉट बनाया हुआ है मालदीव को। और मालदीव का कम से कम दो तिहाई जो आय है, इनकम है, वो टूरिज्म से होती है। लेकिन अब लक्षद्वीप पर भारत ने उसको ऐसा आईना दिखाया है जो कि मालदीव हमेशा याद रखेगा। एक चीज मैं आपको और बता दूं यहां पर कि जो लक्षद्वीप है, जो कि केंद्र शासित प्रदेश है, वहां का जो मौसम है ये हिंद महासागर क्षेत्र में दोस्तों स्थापित है और ये जो जगह है उसका जो एनवायरनमेंट है, वहां का जो समुद्री तट है वो बिल्कुल मालदीव जैसा है और मालदीव से इसकी दूरी ज्यादा नहीं है। हकीकत तो यह है कि लोग मालदीव की यात्रा ज्यादा करते हैं, उसकी तुलना में कम से कम लोग जो है विदेशी पर्यटक लक्षद्वीप की यात्रा करते हैं। लेकिन प्रधानमंत्री जी की ये जो लक्षद्वीप की यात्रा है वो अब यहां पर टूरिज्म को बढ़ावा देगी और लोग मालदीव की बजाय लक्षद्वीप को चुनना पसंद करेंगे, क्योंकि ये जो टूरिस्ट प्लेस था अभी तक ज्यादा लोग इस पर नहीं जाते थे, आप में से बहुत कम लोग यहां गए होंगे। लेकिन अब यहां पर एक बहुत भारी भीड़ टूरिस्टों की आने वाली है और मालदीव को भारत इस तरीके से अपसाइड करने वाला है कि यह हमेशा याद रखेगा। दरअसल दोस्तों मालदीव के जो नए राष्ट्रपति हैं मोइजू, इन्होंने सत्ता में आने के बाद से ही भारत विरोधी नारे शुरू कर दिए थे देने और साथ ही साथ वहां जो मौजूदा भारतीय सेना थी उनको भी बाहर निकाल दिया गया। इसके अलावा भारतीय नौसेना का वहां पर हाइड्रोग्राफी सर्वे का भी जो कॉन्ट्रैक्ट था उसे भी उसने निरस्त कर दिया। तो ये भारत के लिए लगातार एक तरह से झटका ही था कि हमारा पड़ोसी देश इस तरीके की हरकतें कर रहा है। और यही नहीं दोस्तों, दो हज़ार सत्रह में इस मालदीव ने चाइना के साथ फ्री ट्रेड एग्रीमेंट पर भी साइन कर लिए। यह भी भारत के लिए एक बहुत बड़ा झटका था। भारत देख रहा था ये सब चीजें, हालांकि भारत ने पूरा सपोर्ट मालदीव को देना जारी रखा। और एक चीज और मैं बता दूं दोस्तों, जिस तरीके से ग्लोबल बॉइलिंग की एक रिपोर्ट सामने आई है, इसमें कहा जा रहा है कि अगर ये सब चलता रहा जिस तरीके का पर्यावरण है तो दो हज़ार पचास तक मालदीव का कम से कम 80 प्रतिशत जो हिस्सा है वो पानी में समा जाएगा। इतना सब जानते हुए भी मालदीव ने भारत के खिलाफ बयानबाजी शुरू करी और यहां नहीं दोस्तों, इसका इंपैक्ट बहुत ज्यादा पड़ा है भारत के लिए, क्योंकि मालदीव जो है वो एक ऐसा देश है जो चाइना के बीआरआई प्रोजेक्ट पर भी हामी भर चुका है। तो भारत के लिए लगातार चुनौतियां मिल रही थी। अब हम डायरेक्टली वहां कोई ऐसा तो करेंगे नहीं कि भाई मिलिट्री भेज देंगे कि यार तुमने हमारे खिलाफ, तुम हमारे खिलाफ बयानबाजी कर रहे हो या तुम हमारे खिलाफ कई चीज़ें अपना रहे हो, तो हमें उससे कोई मतलब नहीं। लेकिन कहते हैं ना कि जो स्ट्रैटेजी होती है, रणनीति होती है, वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है। और वो रणनीति भारत ने यहाँ पर ऐसी लगाई कि अब मालदीव को जो सबसे ज़्यादा पैसा जिस टूरिज्म के क्षेत्र से आता है उस पर अब एक बहुत बड़ा तगड़ा, मैं कहूंगा, झटका लगने वाला है। और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की ये यात्रा, मैं फिर से कहूंगा कि एक बहुत बड़ा संदेश है मालदीव्स के लिए। अभी तक एक प्रोटोकॉल के तहत मालदीव का जो भी नया राष्ट्रपति चुनता था वो भारत यात्रा पर आता था, यानी कि उसकी पहली भारत यात्रा होती थी। लेकिन जैसे ही दोस्तों मोहित जी राष्ट्रपति बने, उन्होंने चाइना को अब अपना पहला विकल्प चुना है। तो ठीक है, बैठिए आप चाइना की गोद में, आपको इसका जवाब अब मिलेगा और अच्छी तरीके से मिलेगा। फिलहाल आपको क्या लगता है इस पूरे सिनेरियो के बारे में, जो ये लक्षद्वीप की यात्रा है वो कितनी स्ट्रैटेजिक है, comment सेक्शन में लिखकर जरूर बताएगा। मतलब मैं वीडियो के साथ, जय हिंद, वंदे मातरम।